Hello everyone, welcome back to my channel TanuArtsVlog. देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए ये डिज़ाइन लेकर आई हूँ। देखिए ये ब्यूटीफुल ग्राफ डिज़ाइन, ये डिज़ाइन आपका थर्टीन रॉ का है। देखिए आपका थर्टीन रॉ में कंप्लीट हो रहा है। आपको इस तरीके से बीनना है ये डिज़ाइन। आज मैं आपको यही डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ इस वीडियो में। अगर आप मेरी इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन के बेल को प्रेस कीजिए ताकि आपको हर New Video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए ये डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। आपका वन डिज़ाइन में फिफ्टीन फंदा लग रहा है। देखिए फिफ्टीन फंदा इस तरीके से आप डालिए, फिर वन फंदा आपको प्लेन बीनना है, फिर फिफ्टीन फंदा, फिर वन फंदा प्लेन, फिर फिफ्टीन फंदा। फर्स्ट और लास्ट में भी आपका वन फंदा वाइट से प्लेन बीना जा रहा है। देखिए इस तरीके से। चलिए ये डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं इसमें एज स्टिच कर ली हूँ, सेवनटीन फंदे हैं इसमें। आप सेकेंड कलर ओन भी ऐड कर लीजिए। देखिए इस तरीके से मैं ऐड कर ली हूँ। फर्स्ट रॉ देखिए फ्रंट साइड से आपको फर्स्ट रॉ में फर्स्ट फंदा आप स्लिप कीजिए, फिर आप बीन लीजिए। फोर फंदा वाइट से आपको बीनना है, फिर आप फोर फंदा ग्रीन से बीनिए, फोर फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर आप फोर फंदा ग्रीन से बीन लीजिए, फिर आप वाइट से बीनिए फोर फंदा। देखिए आपका फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से फर्स्ट रॉ बीनना है। सेकेंड रॉ देखिए बैक साइड से थ्री फंदा वाइट से बीनिए, फर्स्ट फंदा स्लिप कीजिए और बीन लीजिए इस तरीके से थ्री फंदा वाइट, फिर आप ग्रीन से बीनिए फोर फंदा, फोर फंदा ग्रीन। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए सेकेंड रो। फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर वन फंदा वाइट। देखिए इस तरीके से थ्री फंदा बीन लीजिए। फिर आप ग्रीन से बीनिए फोर फंदा। देखिए फोर फंदा ग्रीन, फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीनिए। देखिए आपका सेकेंड रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से सेकेंड रो बीनना है। थर्ड रो देखिए फ्रंट साइड से टू फंदा वाइट से बीनिए थर्ड रो में टू फंदा वाइट, फिर आप ग्रीन से बीनिए फोर फंदा, फोर फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर वन फंदा ग्रीन से, फिर आप वन फंदा वाइट बीन लीजिए, फिर वन फंदा ग्रीन से, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर आप फोर फंदा ग्रीन से बीन लीजिए थर्ड रो में, फिर आप टू फंदा वाइट से बीनिए। देखिए आपका थर्ड रो इस तरीके से बीना गया है। आपको इसी तरीके से थर्ड रो बीनना है। फोर्थ रो देखिए बैक साइड से वन फंदा वाइट बीनिए, फिर आप ग्रीन से बीनिए फोर फंदा फोर्थ रो में, फोर फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर टू फंदा ग्रीन से बीन लीजिए फोर्थ रो में, फिर वन फंदा वाइट से, फिर टू फंदा ग्रीन से बीन लीजिए, फिर वन फंदा वाइट से बीन लीजिए, फिर आप फोर फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप वन फंदा लास्ट के वाइट से बीन लीजिए। देखिए आपका फोर्थ रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से फोर्थ रो बीनना है। फिफ्थ रो देखिए फ्रंट साइड से आपको फिफ्थ रो में फाइव फंदा वाइट से बीनना है। फाइव फंदा वाइट बीन लीजिए, फाइव फंदा वाइट, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए, थ्री फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप फाइव फंदा वाइट से बीन लीजिए फिफ्थ रो में। ये आपका फिफ्थ रो है। टोटल आपका ये थर्टीन रो का डिज़ाइन है। देखिए आपका फिफ्थ रो कंप्लीट हो गया है। सिक्स रो देखिए बैक साइड से फोर फंदा वाइट से बीनिए, सिक्स रो में फोर फंदा वाइट, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए, थ्री फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर वन फंदा ग्रीन से, फिर वन फंदा वाइट से बीन लीजिए, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए। देखिए आपका थ्री फंदा ग्रीन से बीना गया है। फिर आप फोर फंदा वाइट से बीनिए। देखिए आपका फोर फंदा वाइट से बीना गया है। देखिए आपका सिक्स रो कंप्लीट हो गया है। सेवेंथ रो देखिए फ्रंट साइड से थ्री फंदा वाइट से बीनिए सेवेंथ रो में, थ्री फंदा वाइट, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए, थ्री फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट बीनिए, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर वन फंदा वाइट, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर आप वन फंदा वाइट से बीनिए, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से आपको बीनना है। देखिए ये डिज़ाइन आपका इस तरीके से बन रहा है। फिर आप थ्री फंदा वाइट से बीनिए। आपको इसी तरीके से सेवेंथ रो बीनना है। देखिए आपका सेवेंथ रो कंप्लीट हो गया है। एट रो देखिए बैक साइड से टू फंदा वाइट से बीनिए, एट रो में टू फंदा वाइट, फिर आप थ्री फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप वन फंदा वाइट और वन फंदा ग्रीन बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए, फिर वन फंदा वाइट, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर वन फंदा वाइट, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर वन फंदा वाइट, फिर आपको थ्री फंदा ग्रीन से बीनना है। फिर आप टू फंदा वाइट से बीनिए। देखिए आपका एट रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से एट रो बीनना है। नाइन्थ रो देखिए, फ्रंट साइड से आपको फाइव फंदा वाइट से बीनना है। नाइन्थ रो में फाइव फंदा वाइट से बीन लीजिए। देखिए इस तरीके से फाइव फंदा वाइट से बीना गया है। फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर वन फंदा वाइट से, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर वन फंदा वाइट। ध्यान से देखिए ये डिज़ाइन आपका कैसे बन रहा है। देखिए इस तरीके से आपको बीनना है। फिर आपको यहाँ थ्री फंदे के पास से देखिए ग्रीन फंदे को वाइट से बीन लीजिए। नाइन्थ रो में फाइव फंदा वाइट से बीन लीजिए। देखिए आपका नाइन्थ रो कंप्लीट हो गया है। टेंथ रो देखिए, बैक साइड से आपको सिक्स फंदा वाइट से बीनना है। टेंथ रो में वन फंदा ग्रीन को भी वाइट से बीन लीजिए। देखिए आपका सिक्स फंदा वाइट से बीना गया है। फिर आप ग्रीन से बीनिए वन फंदा, फिर वन फंदा वाइट से, फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर वन फंदा वाइट, फिर वन फंदा ग्रीन, फिर आप वाइट से बीनिए सिक्स फंदा। आपको इसी तरीके से टेंथ रो बीनना है। देखिए आपका टेंथ रो कंप्लीट हो गया है। इलेवेंथ रो देखिए फ्रंट साइड से आपको सेवन फंदा वाइट से बीनना है इलेवेंथ रो में।
देखिए वन फंदा ग्रीन भी आपका वाइट से बीना गया है। फिर आप वाइट फंदे को ग्रीन से बीनिए और ग्रीन फंदे को वाइट से, फिर वाइट फंदे को ग्रीन से, फिर आपको इस साइड के भी वन फंदा ग्रीन को वाइट से बीनना है। देखिए इस तरीके से बीन लीजिए। सेवन फंदा वाइट से। देखिए आपका इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गया है। ट्वेल्व रो देखिए बैक साइड से। आपको एट फंदा वाइट से बीनना है। ट्वेल्व रो में एट फंदा वाइट बीन लीजिए, वन फंदा ग्रीन को भी वाइट से, फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीनिए, फिर आप एट फंदा वाइट से बीन लीजिए। देखिए आपका ट्वेल्व रो कंप्लीट हो गया है। थर्टीन रो देखिए, ये आपका लास्ट रो है। एट फंदा वाइट से बीनिए थर्टीन रो में, फिर आप वन फंदा ग्रीन से बीन लीजिए ग्रीन फंदे को, फिर आप एट फंदा वाइट से बीनिए। देखिए आपका थर्टीन रो कंप्लीट हो गया है। आपको इसी तरीके से ये डिज़ाइन बनाना है। देखिए आपका थर्टीन रो में कंप्लीट हो गया है। देखिए इस तरीके से आपका बनाए, यही आपको रिपीट करते जाना है अपनी पूरी प्रोजेक्ट में। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। अगर आप अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं ऐसे ही न्यू डिज़ाइंस के साथ अगली वीडियो में।